यह हेलो फ्रेंड्स मैं दिपब गुपता वेल्कब टू मैं यूटूब चैनल तो आजका हमारे लेक्चर है अन सिक्वेंसिंग के उपर और सिक्वेंसिंग में मेरा लेक्चर है यह एंड जॉब एंड टू मशिन प्रॉब्लम के उपर ओके लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहिए कि जो मेरे इसके प्रीवेंस दो लेक्चर है शॉट लेक्चर है पाच-पाच मिनिट के लाइक वाट इन में सिक्वेंसिंग क्या होता है उसके असंचिंस क्या है और केस वन में कैसा यह टी आईजए मतलब क्या हो है तो देखिए हमनों स्टार्ट करते हैं यहाँ पर क्या दिया है यह टाइप है मेरा एंड जॉब एंड टू मशीन प्रॉब्लम यहाँ पर टेबल दिया हुआ है प्रॉब्लम बर वन सिक्ट जॉब आर्टू बी प्रोसेस ऑन टू मशीन एम वन एम टू छे जॉब है एक प्रोसेस ऑन टू मशीन एम वन एम टू इन एम टू कि यह आउडर को हमेशे याद रखे है यह एम वन से एम टू कभी-कभी एम टू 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 एम वन भी होता है प्रोसेसिंग टाइम में आर्स अर गिवन इन टेबल डिटर्माइन दा सिक्वेंस देट मिनिमाइज टोटल मतलब ये पुरो जॉब करने के लिए मुझे कितना समय लगेगा और मेरा मशीन एम टू कितने समय एम टू इमीचे मुछे बता हिä यह आ हाइ और मशीन 2 पर लगता ह स्टार्ट करते हैं, सम यहां पर हमारा, यहां पर आएगा मेरा सॉलूशन, तो सबसे बेले मुझे यहां पर क्या करना है, कितने जाब पर उसको लिखना है, यह बेसिक स्टाटीम में करते हैं, जैसे हम लोग आगी जाएंगे हम लोग इसको यह जू स्टेप इसको हम लोग कम कर देंगे तो देखिए सबसे बढ़े यहाँ पर आएगा stage stage के बाद यहाँ पर आएगा unscheduled job unscheduled job दिन यहाँ पर आएगा minimum tij दिन यहाँ पर आएगा partial sequence क्या आएगा आपे partial sequence stages यहाँ पे आएंगे कितने stage है यहाँ पे? 6 stages जितने जोग होँगे उतने stage यहाँ पे होँगे तो दिख्किये यहाँ तक में इसको close करता हूँ कि यहाँ तक बनाओंगा मैं 1, 2, 3, 4, 5, तो यह पे 6 1, 2, 3, 4, and this one is 6 यहाँ पे मुझे यहाँ पे क्या बननना है? पार्शल सिंक्वेंस बननना है, तो देखें यहाँ पे यहाँ से इंट्री होगा M1 का, यहाँ से इंट्री होगा M2 का यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, तो के? 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 जाओब है तो 6 मैंने यहाँ बॉक्स बना लिये हैं यहाँ पे तो देखें यहाँ पे हम लोग कैसे गरेंगे यहाँ पे? तो सबसे वेले यह आइजएडिस यह बना लिये हैं यहाँ पे ब्लैंक बना लिये हैं यहाँ पे? तो सबसे वेले कितने अंशिडूल जाओब हैं मैंने पास? सब के दब 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 अंशिडूल जाओब हैं मैंने पास अब भी देखें सबसे जो as per Johnson algorithm क्या बोलता है? सबसे पहला step 1 बोलता है कि यह सब जो डिये वे times उसमें से सबसे कम processing time किसका है? तो यहाँ पे चाहिए किया तो 2, 3 और यहाँ पे 1 तो 1 से कम तो यह होगा नहीं और कितने 1 है यहाँ पे? एक ही 1 है तो यह ही होगा है यह रहा है यह job no 4 है और यह machine 2 पे आ रहा है क्या है job no 4 तो यह होगा यह पे tie time of job 4 और machine 2 तो यह होगा t42 और कहां पे आएगा वह entry कहा से होगा? purchase 2 होगा और जो available है यह होगा यहाँ पे यह आएगा इसका नाम होगा 4 यह हो गया 4 तो सब जगा 4 यह भर दो कि यह जगा fix हो गया इसका जिसी हो गया इसको cut कर दो यह job 4 को job 4 चला गया है यहाँ से जिसी job 4 चला गया है तो यहाँ पर क्या आएगा आपके बस यह आएगा हाँ पर 1 2 3, 5 and 6 अभी कौन सा है आपका सबसे minimum value यहाँ पर 1 चला गया पर बचाए 2 क्या अभी 2 है मेरा minimum value कहाँ पर आ रहा है वो है job 2 क्या है वो job 2 ओके वो है job 2 और machine 1 यहाँ पर 2 for i, ti j होता है ti j यहाँ पर i होता है job और j होता है machine तो यहाँ पर t अभी 2 जगा feel हो जाएगा सबका अभी next यह उन्हें के बाद 1 3 5 6 अभी सबसे कम value किसका है मेरा अभी सबसे कम value क्या आ रहा है 4 क्या रहा है यहाँ पर 4 4 सबसे कम है और कहाँ पर आ रहा है 4 machine 2 पर आ रहा है तो job कौन सा है job 1 है यहाँ पर t job 1 on machine 2 तो entry कहाँ से होगा machine 2 पर entry होगा job कुन सा है का 1 यहाँ पर आ रहा है job 1 machine 2 से entry होगा job 1 जो उसके आगे वाल जगा है हुआ पर fill होगा है क्योंकि यह जगा तो 4 ने ले लिया है यहाँ पर 1, 1, 1 आ गया तो उसी तरह यहाँ पर इसको मैं job 1 को लिकाल दूँगा है आसी बाहर हो गया है आपको यह में यह पेंसे कर रहा हूँ आपको यूज करना यहाँ पर pencil एक्जाम में यहाँ पर आएगा भी 3, 5, and 6 3, 5, 6 में से कौन सबसे minimum है 9, अभी क्या आएगा यहाँ पर 8 और 9 में बाकी सा बढ़ है 13, 14 में यहाँ पर 12 लगन है यहाँ पर कौन सा आ रहा है यह वाला 8 8 कहाँ पर वो क्या है वो वो है job number 5 है क्या है वो वो है job number 5 machine 1 पर कम आ रहा है कहाँ पर entry होगा machine 1 से entry होगा क्या होगा job number 5 तो यहाँ पर आएगा 5 यहाँ पर 5 और यहाँ 5 तो यहाँ पर यहाँ आएगा यहाँ पर और यह क्या हो जाएगा यहाँ पर cut हो जाएगा तो यहाँ पर आएगा 3, 6 क्या है यहाँ पर 3, 6 भी क्या हो अच्छा है 12, 11 और 13, 14, कौन सबसे कम, यह है, कौन, job number 6 सबसे कम है, कहाँ पर आएगा हो, job number 6, t, t, चलो rate से लिख देता हू, t, job number 6, on machine 2, तो कहाँ entry होगा, machine 2 से entry होगा, job number 6, तो यहाँ पर entry, और बचा क्या अभी, 6 चला गए, क्या बचा है, 3, क्या आएगा, सीधे column में यहाँ पर, 3 आ कुछ किये हो, यहाँ पर, 3, तो यह होगा मेरा, therefore, optimal sequence is, 2, 5, 3, 6, 1, 4, यह मेरा optimal sequence, अब यह optimal sequence होने की बाद, मुझे क्या करना है, यह तो खत्म हो गया, अब मुझे find करना, idle time और elapse time, क्या find करना है, idle time और elapse time, ओके, चलो देखते हो, कैसे हम लोग solve करेंगे, यहाँ आपर, तो सबसे पहले आपको गया करना है, यहाँ पर, देखिए, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टेबल बनाना है, देखिए, क्या आएगा टेबल में आपको यहाँ पर, बता तो आपको टेबल में क्या क्या आएगा, यहाँ पर आएगा, optimal sequence , जहाँ पे आएग machine one , यहाँ पे आएगा in Time , यहाँ पे आएगा machine two , यहाँ पे in , यहाँ पे आएगा Ideal time on Machine railway यहां पर दो कॉलूम इन और नौट का यहां पर कितने जॉब सीक्वेंस ने लिए होगे अप्टिमल टू यहां पर लिप भी आपने यहां पर इस तरह से आपको बनाना पड़ेगा अच्छी से बनाइए में जोड़ा फास्ट बनाएं यहां पर नौ अभी देखिए सबसे पहले एक्जाम्बल मैंने दुकां के शेटर उपन किया अच्छी टाइम इतना रहेगा जीरो क्या रहेगा जीरो जीरो इन टाइम पहले जॉब को उन सा रहा है मेरे पास मैंने इंजीरे इंजीरे बना के दिया कि यह सिक्वेंस से इस सिक्वेंस में को करना है अब भी देखिए जॉब ओपन कियाए मशियशाब ओपन किया जॉब PROF 2 आया जॉब 0 और olha चॉरो के एक जेगह से बदने के लिए 2 hours, तो यह किया 0 यहाँ पर आएगा 2, ओके, now अब B क्या होगा, मशीन 2 खाली पड़ा है, येस खाली पड़ा है, कितने डाइम खाली पड़ा था यह मशीन, तो यहाँ पर आएगा 2 गणते खाली का, क्यूंकि यह 2 गणते कर यहाँ पर आएगा, एक जोब चल जॉब नमर टू, मशिन टू पे आएगा, कभी जाएगा, दो गंटे के बाद, तो यहाँ पर लिखा, जॉब टू, जॉब टू को मशिन टू पे, टाइम कितना लगता है, त्री आज, कितना लगता है, त्री आज, तो यह 2 प्लस 3, कितना होगा यह, 5 आज, ओके, नॉब अभ फ्री हो रहा है, दो गंटे के बाद, फ्री हो रहा है, तो यहाँ पर क्या आएगा, इनिशिल टाइम, इन टाइम, यहाँ पर आएगा, 0, 2, और जॉब नमर पाच को, मशिन टू पे टाइम लगता है, 8 आर, तो यहाँ पर आएगा, 10, 2 प्लस 8, ओके, यह जॉब नॉब आएगा इसके बाद, जब यहाँ पर मशिन 1 पे जॉब खतम करेगा तब ही, ओके, सिक्वेंस के हिसाब से जॉब नुमर 5 आएगा, कब आएगा, जब यहाँ पर खतम हो तब, यहाँ पर कभी खतम हुआ, मशिन 1 पे 10 घंटे बाद, ओके, उसके बाद मशिन 2 पे जो आइडल पड़ा रहा है, अभी कौन सा जब आएगा, मशिन 1 पे, मशिन 1 पे जब आएगा, कौन सा, जब नुमर 3 आएगा, कब आएगा, मशिन कब फ्री हो रहा है, मशिन 1 दसवे घंटे में फ्री हो रहा है, दसवे आर्स में फ्री हो रहा है, जब नुमर 3 को मशिन 1 पे ल chain 2 पह लगता है 9 HAR तो यहाँको आएगा 1919 अगतो जॉब 1 अग्जी कभिशुरा जाने के लिए 23 हों पहें का धसीोव होगया है 19 गंटे में window 23 थे आँटे में 22 थे मंदलब 23-19 इसको प्री रहना पड़ेगा अदल बश्चीन वेट कर रहा है तो चलेगा नहीं मुझे यहाँ पर आएगा वैल्यू फोर लाइक चक्की का आपका दुगान है आप चक्की वाले हो ओके आपकी पस कस्टमर कड़े हो है लाइन में आपका चक्की चलना चाहिए मतलब आपका क्या है आपको जो मिल रहा है रेविन्यू किसे मिल रहा है आपका चक्की चल रहा है आपको चक्की से रेविन्यू मिल रहा है कस्टमर भार खड़े रख चलेगा एक करके कस्टमर आ रहे है तो फायदा किसको है आपको ही फायदा है क्यूंकि आप आप आइडल नहीं बैठे हुए आप जो चक्की चल रहा है जैसे एक कस्टम खत्म होऊं दूसरे कस्टमर को लिया एक कस्टम क्थिन आप जो काम में प्रोपर से अगर्धोर आप खाली में देख है और कस्टमर लेक्ट आ रहे एक तो आपको प्रोलम है क्यों बड़ यहाँ पर क्या है मतलब यहां पर job को wait करा हूँ चल देगा मुझे no issue because मेरा revenue जोग constant है वो machine run करने भी आती है समझ गए आपको मैं क्या बोल रहा हूँ तो यह wait मतलब job wait करें चलेगा machine को wait नहीं करना है machine को wait क्या मतलब क्या मेरा light bill आते रहेगा job क्या job तो wait कर सकता है वो मुझे next चलेगा now अभी job 3 कब आएगा यहाँ पर job 3 आएगा machine 2 पर 23 पर आएगा और job 3 को machine 2 पर लगता है 14 hours कितना लगता है 14 hours तो यह 23 plus 14 यह हो जाएगा आपर 37 now अभी job number 6 आएगा machine 1 पर कभी आएगा 23 hours में यह free होने के बाद ओके तो 6 यह machine job 6 machine 1 पर लगता है 12 गंट तो यहाँ पर आएगा 23 plus 35 now अभी देखे यहाँ अभी यह कभी free हो रहा है job number 6 35 hours में free हो रहा है 35 गंटे में यह free हो रहा है यह कहाँ पर जाएगा यहाँ पर जाएगा machine 2 पर जाएगा 35 गंटे में job available हो गया बड़ machine free नहीं है मतलब चक्की वाला free नहीं है चक्की वाला बोल रहा है मुझे और दो गंट लगेगा क्योंकि customer है एक job उसका काम चल रहा है तो आपको आपके हाँ पर customer job 6 के हाँ पर customer है customer wait कर रहा है क्यो wait कर अब customer 3 का काम भी तक हुआ नहीं है तो कभी आएगा ये जबी customer 3 का काम पूरा होगा तभी मतलब customer 3 का जो भी गय हुए जब पीसे का तभी कभी पीसे का खतम होगा वो 37 गंट में ये पीसे का machine नहीं यहाँ पर वेट किया गया नहीं तो यहाँ पर आएगा idle time 0 machine 1 को लगता है यहाँ पर 5 गंट यहाँ पर 40 अभी देखिए अभी job 1 कभी free हो गया 40 गंडे free हो गया अभी check करने का है कि यह free है कि नहीं machine 2 machine 2 अभी busy है job 6 के साथ मतलब उसका काम चल रहा है उसको पैसा मिल रहा है कोन वेट कर रहा है अपर customer वेट कर रहा है idle time क्या होगा आपर 0 machine ने वेट किया क्या है नहीं वेट किया now अभी job 1 को कितना time लगता है machine 2 पर job 1 को machine 2 बगता है 4 गंटे तो यहाँ पर होगा 48 प्लस 4 यहाँ पर आएगा 52 समझ के आपको यहाँ पर now अभी job 4 आएगा machine 1 पर कभी आएगा 40 hours में आएगा 40 hours में आया और job 4 को machine 1 पर time में पर लगता है 10 hours तो यहाँ पर आएगा 50 अभी यहाँ पर 50 में फ्री होगया बट machine 2 को फ्री हो रहा है 52 है आउस में free हो रहा है idle time 0 और job number 4 को machine 1 पर लगता है एग घंटा तो यहाँ पर आएगा 53, तो यह हो गया 53 आपका optimal time, क्या हो गया, 53 आपका हो गया, तो देखिए, यहाँ पे लिखोगे आप लोग, क्या लिखोगे, therefore, total elapse time is equal to 53 hours, यहाँ से, ideal time, यहाँ पे आएगा, ideal time on machine 2, is equal to, यह add करना पूरा, 2 plus 5 plus 4, कितना हो गया यहाँ पे यह, 9 plus 2, यहाँ पे हो गया, 11 hours, 11 hours था machine 2 का, और machine 1 का भी आएगा, ideal time, machine 1 का ideal time कितना आएगा, पूरा job कब खतम हो रहा है, 53 गंटे में खतम हो रहा है, 53 hours में खतम हो रहा है, 53 hours, machine 1 कभी काम खतम कर रहा है, बन हो रहा है, 15 गंटे में, मलब यह sequence है पूरा, machine 1, machine 2 साथ में काम करते हैं, तो दोनों का आना चाहिए time, एक साथ, तो मलब दोनों machine एक की साथ काम बन करेंगे, मतलब इसका पहले हो गया, इसका मतलब की नहीं कि यह चले आएगा, इसको वेट करना पड़ेगा, अभी इसके लिए रहेगा, यह आइडल time, कितना हो यह 3 hours, समझ मेरा क्या बोल रहा है, दोनों का पेर है, अगर यह पहले खतम हो रहा है, तो इसको वेट करना पड़ रहा है, अभी यह कभी खतम हो रहा है, 53 hours में खतम हो रहा है, तब तक यह क्या करेगा, यह वेट करेगा, इसके free होने के बाद, तब ही दोनों साथ में यह काम बन कर झाल झाल